आठ मार्च को महिला दिवस है इस खास अवसर पर अमर उड़ाला फिल्म जगत की ऐसी पांच अभिनेत्रियों को याद कर रहा है जुन्होंने अपने बल पर कई फिल्मों को सफलता के शिखर तक पहुँचाया आईए जानते हैं कि हमारी लिस्ट में कौन सी पांच फिल्मे है जब महिला प्रदान फिल्मों की बात होती है तो सबसे पहला नाम आता है नर्गिस दत्त की मदर इंडिया का मदर इंडिया साल 1957 में रिलीज हुई थी जब किसी को हिंदी सिनेमा से परिचित कराया जाता है तो उसे नर्गिस की मदर इंडिया देखने की सलह जरूर दी जाता है कहा जाता है कि अगर आपने मदर इंडिया नहीं देखी तो हिंदी फिल्में नहीं देखी गुलजार द्वारा निर्देशित फिल्म आंधी 1925 में रिलीज हुई थी यह एक विवादित फिल्म थी इस पर विवादों की ऐसी आंधी उठी कि तबकालीन प्रधानमंत्री इंडिरा गांधी के आदेश पर फिल्म के प्रदर्शन पर बैन लगा दिया गया था कथित रूप से गांधी के जीवन पर आधारित फिल्म की नायका सुचितरा सेन का पूरा गेट अप उनसे प्रेरित था इस फिल्म को क्रिटिक्स ने बहुत सराभा था 1993 में आई राजकुमार संतोशी की फिल्म दामीनी में मीनाक शीशे शादरी ने लीड रोल ने भाया था दामीनी एक ऐसी महिला की कहानी थी जो अयाय के खिलाफ लड़ती है और इन साप के लिए अपने परिवार के भी खिलाफ हो जाती है इस फिल्म में मीनाक शीशे शादरी ने जबरदस्त अभिने किया था इसी के लिए उन्हें फिल्म फियर अबेस्ट एक्ट्रेस नॉमेनेशन मिला था राजकुमार गुपता द्वारा निर्देशित नो वन किल जेसिका फिल्म संसनीख है जेसिका लाल हत्याकान पर आधारे थी सबरीना और मीरा गैटी की भूमिकाओं में विद्या बालन और रानी मुखर जी ने जब बलजस्त अभिने किया था उनसे बेहतरीन शाहद ही दूसरा कोई कलाकार एक्टिंग कर सकता था इन दोनों एक्ट्रे से इसने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी उस साल की यह कामियाब फिल्मों में से थी सुजोय गोश द्वारा निर्देशित फिल्म कहानी में विद्या बालन ने मुखे रोल निभाया था इसकी हीरोईन विद्या बालन के ही इर्दिगिर्द घूमती है फिल्म एक महिला के बदले की कहानी है जिसे परदे पर विद्या बालन ने जीवन्त कर दिया इस फिल्म के लिए विद्या को फिल मत फियर कभी स्टेक ट्रेस अवार्ड से समानित किया गया था